नमस्कार प्यारे दोस्तों, कौटिल्य क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज हम कर रहे हैं जो बिहार स्टेट में जूनियर लाइनमैन का पेपर पूछा गया था परीक्षा में, उसको सोल्व कर रहे हैं। यानी कि बिहार स्टेट पीएचसीएल के पेपर को हम सोल्व कर रहे हैं जो 2018 में आयोजित हुआ था, 3 नवंबर 2018 को आयोजित हुआ था। इसमें दो पेपर हुए थे, एक बैच वन नाम से, दूसरा बैच टू नाम से। तो आज हम कर रहे हैं बैच वन के पेपर को सोल्व। इसमें इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, सेक्शन छः था जिसमें इलेक्शन स्टार्ट हुआ था। उससे पहले हमारे पास कंप्यूटर रीजनिंग इस प्रकार के अलग अलग सेक्शन थे और हम कर रहे हैं इलेक्शन का भाग, तो सेक्शन छः से शुरू करेंगे जिसमें इक्यावन से लेकर हंड्रेड तक सवाल है। तो उन इक्यावन से लेकर हंड्रेड तक सवालों को सोल्व करेंगे। मैं आपको एक बात बता दूं, जो बिहार टी जी टू ही कह दो इसको, जो बिहार के इस एग्जाम में सवाल पूछे गए थे वो इलेक्ट्रिशियन में जितने भी परीक्षा में पूछे जाते हैं उनसे अबव लेवल था, यानी कि इसका लेवल बहुत ज़्यादा अच्छा था। और इसमें मशीनों के सवाल बहुत पूछे गए थे, इसमें बेसिक सवाल कोई पूछे ही नहीं गए थे। जो भी सवाल पूछे गए थे सब एडवांस पद्धति पर आधारित थे। तो एडवांस पद्धति के सवाल को सोल्व करने के लिए आप इस चैनल पर लगातार बने रहिए और सारे प्रश्नों को देखिए। देखो कि सारे सवाल आपसे सोल्व होते हैं ये ज़रूरी है नहीं। सारे यदि सवाल सवाल अभी आपसे सोल्व होते हैं तो आप चैनल ही क्यों देखते हैं, आप किसी के वीडियो क्यों देखते हैं, आप किताब ही क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि सारे तो आपसे सोल्व हो रहे हैं, ऐसा नहीं है। तो इसका मतलब आपसे जो नहीं हो रहे तो वो बार बार पढ़ोगे तभी सोल्व होगा। हम डेली क्वेश्चन सीरीज इसलिए लेके आ रहे हैं ताकि आपको पता चल जाए इतने प्रकार के सवाल हैं, इस इस टाइप के सवाल हैं, इन सभी सवालों को हमें सोल्व करना है और इसको समय रहते सोल्व करना है। परीक्षा में ये नहीं कि ज़्यादा समय लगा दें, तो इसको टाइम से सोल्व करना है। इसके लिए आपको लगातार मेहनत करनी पड़ेगी। और कई बच्चों ने किताबें लेना छोड़ दिया, पढ़ना छोड़ दिया, तो वो पढ़ाई भूल जाएंगे। ध्यान रखो कि आप पढ़ाई भूलना मत। मैं आगे आपको एक बात बताऊंगा पढ़ाई भूलने की, तो इस प्रकार की कंडीशन आनी नहीं चाहिए कि पढ़ाई भूल जाएं, क्योंकि एक महीने दो महीने किताब नहीं उठाओगे तो बहुत सारी चीज़ें भूल जाओगे। इसलिए कंटिन्यू बने रहिए और सभी सवालों को सोल्व कीजिए। पहला सवाल इक्यावन नंबर सवाल आपके सामने दिया हुआ है और इसको सोल्व कीजिए। नमस्ते सब एवरीबॉडी। आपके पास अनलिमिटेड क्लास है क्या? अनलिमिटेड कुछ होता ही नहीं है भाई, जो भी क्लास है लिमिटेड ही होती है। Unlimited test, unlimited class, unlimited video, ऐसा कुछ नहीं होते हैं, सब लिमिटेड होते हैं। क्वेश्चन भी होते हैं वो भी लिमिटेड होते हैं, अनलिमिटेड क्या होता है। नमस्ते, बिल्कुल हाँ भाई, इक्यावन नंबर सवाल है आपके सामने। इस सवाल को आपको सोल्व करना है और इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों है, तो कईयों को इंग्लिश हिंदी दोनों चाहिए थे, उनके भी सॉल्यूशन हो गए। यहाँ पर आपको इंग्लिश भी मिल रही है, हिंदी भी मिल रही है, आप तो बस पर इस प्रश्न का सोल्व करो। एक आठ पोल लैप वाउंड डीसी मशीन में 720 आर्मेचर कंडक्टर हैं। पोल पोल पिच का 70 प्रतिशत समाविष्ट करता है। प्रत्येक पोल फेस प्रत्येक पोल फेस में कंपनसेटिंग वाइंडिंग के कंडक्टर की संख्या लगभग कितनी होगी, ये सवाल पूछा गया है।
नमस्कार, प्रणाम नरेंद्र मीणा, राधे राधे। न्यू स्टूडेंट और टेक्निकल शिक्षा थ्योरी न्यू स्टूडेंट आपको बहुत बहुत स्वागत है आपका। अच्छा, अब देखते हैं सवाल को सोल्व करते हैं। 51 नंबर क्वेश्चन को सवाल को सवाल में पूछा गया है कि हमारे पास टोटल आर्मेचर कंडक्टर क्या है 720, और पूछा क्या है प्रत्येक पोल फेस में कंपनसेटिंग वाइंडिंग के कंडक्टर। प्रत्येक पोल फेस में, मैं प्रत्येक पोल बाद में सबसे लास्ट में बताऊंगा प्रत्येक पोल, बाकी मैं कंपनसेटिंग वाइंडिंग के सबसे पहले कंडक्टर सोल्व करता हूं। कंपनसेटिंग वाइंडिंग के कंडक्टर को मैं लिखता हूं जेड सी। जेड सी बराबर हो जाएगा कुल कंडक्टर बटा समांतर पथ कितने हैं, कुल कंडक्टर बटा समांतर पथ, और ऊपर से पोल पिच का कितना परसेंट समाविष्ट है, अभी आपको दिया हुआ कितना परसेंट है भाई, 70%, यही दिया हुआ है, इसको सोल्व करना है। और अब क्या पूछा है, पूछा है प्रत्येक पोल में यदि टोटल कंपनसेटिंग वाइंडिंग में कंडक्टर इतने हैं तो प्रत्येक पोल में कितने होंगे, तो पोल का दे दोगे भाग। क्लियर है। अब देखो इस सवाल को सोल्व करते हैं। जेड सी, जेड सी बराबर जेड टोटल कंडक्टर कितने हैं हमारे पास 720 बटा ए है समांतर पथों की संख्या, और वाइंडिंग कौन सी है, ले वाइंडिंग। ले वाइंडिंग में समांतर पथ किसके बराबर होते हैं, पोलों के बराबर। पोल कितने हैं 8, ए आ गया, इंटू पोल कितने हैं 8, इंटू कितने परसेंट है भाई 70%। क्लियर। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, 8 से काटोगे तो कितनी बार है 9 बार, नौ साता तिरसठ, तो हमारे पास आया तिरसठ बटा आठ, सातों आठी छप्पन, पीछे बचा सात सत्तर, सत्तर आया तो सत्तर में हमारे पास भाग देंगे, सत्तर में तो आठ का तो नब्बे आटा बहत्तर, सेवन पॉइंट नाइन समथिंग आया, और सेवन पॉइंट नाइन से जस्ट बाद में कंडक्टर प्रति पोल कितने दिए हुए हैं 8, तो हमारे पास करेक्ट आंसर, आंसर आएगा 8 कंडक्टर प्रति पोल। करेक्ट आंसर आएगा 8 कंडक्टर प्रति पोल हमारे पास करेक्ट आंसर आएगा। बिल्कुल इलेक्ट्रॉनिक्स के चैप्टर कराएंगे। देखो कि अभी पहले प्रश्न सॉल्व करेंगे। मैंने आपको जब लाइव आना शुरू हुआ तभी मैंने आपको कहा था मैं 5-7 तो पेपर सॉल्व करूंगा पहले, ताकि आपको पता चल जाए पेपरों के लेवल क्या है, परीक्षा में सवाल किस प्रकार के आते हैं। उसके बाद मेरी थ्योरी की क्लास शुरू हो जाएगी। तो फिर मैं कुछ क्लासें थ्योरी की इसके, अ, यूट्यूब के ऊपर लूँगा, जिसको आप यहाँ से यूट्यूब से मैं लाइव देख सकते हैं। और तकरीबन तकरीबन उम्मीद है मैं सोमवार को क्लास शुरू करूँगा थ्योरी की, जो बेसिक इलेक्ट्रिसिटी नाम से जेई के बैच के लिए है, वो आपके आईटीआई में भी बहुत काम की चीज़ें हैं, तो उस जेई का बैच के नाम से स्टार्ट होगी, आप उसको भी देख सकते हो। क्लियर है। अगला सवाल, सेकंड नंबर, बावन नंबर क्वेश्चन है, बताइए ऑयल सर्किट ब्रेकर में चिंगारी को बुझाने के लिए अनुप्रयुक्त किया गया माध्यम कौन सा है? यानी ऑयल सर्किट ब्रेकर है उसमें चिंगारी बुझाने के लिए कौन से माध्यम का प्रयोग किया जाता है? तेल, हवा, वैक्यूम या शून्य या संपीड़ित वायु? बताइए। मनीष योगी 500 लाइक टारगेट। अब देखो कि लाइक आप सभी कर दो जितने भी जुड़े हुए हो। बिल्कुल बिल्कुल BSPHCL का पेपर है, बिहार स्टेट जूनियर लाइनमैन का पेपर है। ये थंबनेल के ऊपर भी लिखा हुआ है। सभी स्टेट के सब पेपरों को सॉल्व करते हैं। देखो इलेक्शन का आपका एक ही पॉइंट है, यहीं पर सारी पूरी इलेक्शन, सबसे ज़्यादा इलेक्शन बहुत अच्छे से होती है, तो यहाँ पर मेरी ड्यूटी भी बन जाती है। यूपी के स्टूडेंट हो, चाहे बिहार के हो, चाहे मध्य प्रदेश को, चाहे राजस्थान के, चाहे हिमाचल प्रदेश के, दिल्ली के, हरियाणा के, सभी के पेपर यहाँ पर सॉल्व करवाए जाते हैं। तो हर पेपर को मैं लेता हूँ। हम लोको पायलट के पेपर भी लेंगे, डीएमआरसी के भी लेंगे, सारे पेपरों को सॉल्व करवाएंगे। क्लियर है? ऑयल सर्किट ब्रेकर में चिंगारी को बुझाने के लिए अनुप्रयुक्त किया गया माध्यम कौन सा है? तेल है, हवा है, शून्य वैक्यूम या सब है। तो हमारे पास करेक्ट आंसर होगा तेल। ऑयल सर्किट ब्रेकर में हम किसको प्रयोग लेते हैं? ऑयल का प्रयोग लेते हैं। ऑयल का मतलब हमारे पास क्या हो गया? तेल। वहां देख लो, ऑयल सर्किट ब्रेकर में किसका प्रयोग लेंगे? ऑयल का प्रयोग लेंगे। करेक्ट ऑप्शन हो गया ए ऑप्शन। तिरपन में डी, तिरपन का आंसर कहाँ बताया? डी बता दिया। अच्छा, थोड़ा सा देख के भी बहुत समझदार। तिरपन सवाल है भी बहुत आसान, क्योंकि बहुत बार आ गया। जब भी कोई सवाल करते हैं तो एडी करंट हिस्ट्री से संबंधित सवाल आ ही जाता है। ट्रांसफार्मर कोर किस लिए लेमिनेट अब शायद तक सही हो गया होगा, नहीं हो रहा है? हाँ जी, अब स्टार्ट हो गया होगा आई थिंक।
अब क्लियर है, एकदम सही है सर, चल गए, ओके ओके। अब देखो कि ट्रांसफार्मर कोर में लेमिनेटेड क्यों किया जाता है, ये सवाल हमारे पास, ठीक है। ट्रांसफार्मर कोर होती है उसको लेमिनेटेड किया जाता है। लेमिनेटेड ट्रांसफार्मर कोर को इसलिए किया जाता है ताकि यहाँ एडी करंट कम हो। ट्रांसफार्मर कोर में यदि पूछे कि सिलिकॉन क्यों मिलाते हैं तो आप कहोगे कि वहां पर हिस्टेरिसिस हानि को कम करने के लिए सिलिकॉन को मिलाया जाता है। लेकिन हमारे पास लेमिनेटेड को, लेमिनेटेड को, अ, क्यों किया जाता है, एडी करंट हानि को कम करने के लिए, करेक्ट है। चलो अब प्रॉपर हो गया भाई, अब ओके ना। एक बार थम्स अप का ऑप्शन दे दीजिए, सबके चल गए नहीं चल गए, जिनके नहीं चल गए वो रीस्टार्ट कर दीजिए इसी, इसी वीडियो को, तुरंत चल जाएगा। दिख नहीं रहा अब तो क्या दिक्कत है भाई, अब तो सब कुछ तो सही हो गया ना, पूरा पेपर तो यही है सामने रहा। बावन का आंसर क्या होगा? ओके एक मिनट, बावन का आंसर होगा तेल। ऑयल सर्किट ब्रेकर में ऑयल का प्रयोग किया जाता है भाई, ऑयल सर्किट ब्रेकर में ऑयल का प्रयोग किया जाता है, क्लियर है। अब है चौपन नंबर सवाल, थोड़ा सा ऊपर है बाकी नीचे है, ध्यान से देखो। सवाल ऊपर है, ऑप्शन नीचे रहे। उस स्थान को क्या कहा जाता है जहां तीन फेज अल्टरनेटर द्वारा विद्युत शक्ति को समांतर में जोड़ा जाता है? बहुत शानदार सवाल है। उस अल्टरनेटर को क्या कहा जाता है जिसमें तीन फेज अल्टरनेटर को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, पैरेलल में जोड़ा जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? Distribution station, sub station, generating station या ट्रांसमिटिंग स्टेशन, बताइए क्या कहते हैं? तो देखो तीन फेज अल्टरनेटर को विद्युत शक्ति को समांतर में जोड़ा जाता है, उसे हम कहते हैं जनरेटिंग स्टेशन, क्योंकि अल्टरनेटर जहां पर प्रयोग में लेते हैं वहां अल्टरनेटर कहां प्रयोग में लेते हैं? जनरेटिंग स्टेशन पर। हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन स्टेशन, सब स्टेशन पर अल्टरनेटर थोड़ी काम में लेते हैं। तो यहाँ पर अल्टरनेटर द्वारा उत्पादित विद्युत शक्ति होती है, तो उत्पादित विद्युत शक्ति को समांतर में केवल जनरेटिंग स्टेशन पर ही जोड़ सकते हो जहां उत्पादन हो रहा है। अंकुर कुमार क्वेश्चन सही नहीं दिख रहा है। देखो इस प्रॉब्लम को तो क्या सॉल्यूशन करें भाई, बाकी तो प्रॉपर आंसर भी दे रहे हैं। अब जैसे देखो कि जो दिख रहा है वो यही है, पीडीएफ फाइल है, ओरिजिनल पीडीएफ फाइल है, तो ये अब इसको ज़्यादा जूम करेंगे तो इंग्लिश कट जाएगी, हिंदी कट जाएगी, इसलिए ज़्यादा जूम भी नहीं कर सकते। डेली तो हमारे पास, अ, हिंदी में होता है तो हम बड़ा बड़ा लिख के लेके आते हैं।
अगला सवाल, अगला सवाल है 55 नंबर सवाल। मल्टीपल वाइंडिंग ट्रांसफार्मर की 12 वोल्ट 2.5 एम्पियर रेटेड की गई दो सेकेंडरी वाइंडिंग सीरीज में जुड़ी हुई है। सेकेंडरी आउटपुट टर्मिनल पर वोल्टेज और करंट क्या है, ये बताइए। ये भी जबरदस्त सवाल है, सारे सवाल बहुत आसान मस्त सवाल हैं, बहुत अच्छे सवाल हैं, जो पसंद आने वाले सवाल हैं सारे के सारे। जिनको चाहिए था ना सर अच्छे सवाल है, अच्छा सवाल हो तो ये अच्छे सवाल आ गए भाई। काफी हल्का दिख रहा है, हाँ जी बिल्कुल ऐसा लग तो रहा है, थोड़ा ब्राइटनेस देखो कि नहीं, ये तो कम हो जाएगी, यही हमारे पास रहेगी ब्राइटनेस। मैक्सिमम ब्राइटनेस कर दी भाई, यही है मैक्सिमम ब्राइटनेस। एक और ऑप्शन करता हूं मैं, अब कुछ दिखने लगा होगा। हाँ तो बताइए 12 वोल्ट 2.5 एम्पियर है तो कौन से क्रम में जुड़ी हुई है श्रेणी में? देखो 12 वोल्ट फिर 12 वोल्ट श्रेणी में दो जुड़ी होती है तो वोल्टेज हमारे पास श्रेणी में हो गए तो क्या होता है, जुड़ जाते हैं, तो वोल्टेज कितना आ जाएंगे 24। तो दोनों ऑप्शन हो गए गलत। लेकिन श्रेणी में धारा तो समान रहती है, धारा चेंज होती नहीं, 2.5 एम्पियर वो तो 2.5 एम्पियर रहनी है, तो करेक्ट ऑप्शन होगा बी, क्योंकि हम जानते हैं कि श्रेणी क्रम में हमारे पास, अ, वोल्टेज होते हैं वो जुड़ जाते हैं, लेकिन धारा श्रेणी क्रम में एक समान रहती है तो धारा में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। 2.5 एम्पियर और वोल्टेज जुड़ जाएंगे तो 24 वोल्ट। क्लियर। अगला सवाल, नेक्स्ट सवाल है, इस सवाल को सोल्व कीजिए। नियंत्रक उपकरण के रूप में प्रयुक्त मिनिएचर सर्किट ब्रेकर इनमें से किस प्रकार की सुरक्षा प्रदान करते हैं? ओवरलोड से सुरक्षा, शॉर्ट सर्किट से सुरक्षा, कौन सा करते हैं? यानी एमसीबी हमारे पास इन दोनों में से कौन सी सुरक्षा देती है? दोनों ही देती है कि दोनों में से कोई सी नहीं देती है, कोई सी एक देती है? तो बताइए जल्दी से आंसर, जल्दी से सवाल का आंसर बताइए। मिनीचर सर्किट ब्रेकर हमारे पास नियंत्रण उपकरण के प्रयुक्त मिनीचर सर्किट ब्रेकर है, इसमें किस प्रकार की सुरक्षा प्रदान करती है? ओवरलोड से सुरक्षा, शॉर्ट सर्किट से सुरक्षा, बताइए इनमें से कौन सी करती है?
तो आप इसको ध्यान से देखेंगे तो हमारे पास जो एमसीबी है, शॉर्ट सर्किट होता तो काम करती है, बिल्कुल क्लियर मामला है। लेकिन एमसीबी हम जानते हैं कहीं पर लोड ज़्यादा होता है तो वो ट्रिप कर जाती है, यानी कि वो सर्किट को ब्रेक कर देती है, तो इस पर भी काम करती है। तो दोनों ही करेक्ट आंसर है। ओवरलोड से भी सुरक्षा देती है और शॉर्ट सर्किट में भी देती है, दोनों ही कंडीशन है, तो ए ऑप्शन करेक्ट आएगा। क्लियर। अगला सवाल, अगला सवाल कीजिए, हेयर ड्रायर, वैक्यूम क्लीनर, घरेलू खाद्य प्रोसेसर में कौन सा मोटर प्रयुक्त किया जाता है? बताइए। ये जो आपको दिया गया है इनमें से कौन सा मोटर प्रयुक्त किया जाता है? सतावन नंबर सवाल का आंसर बताइए जल्दी से। और देखो कि अब मैं रेगुलर आपकी क्लास लेने लगे हूं। अब मैं आपको बता दूं, कल मंडे से तीन बजे दोपहर को तीन बजे का टाइम रख लेते हैं, दोपहर को तीन बजे का टाइम रखते हैं और इस तीन बजे हम पढ़ेंगे बेसिक इलेक्ट्रिसिटी थ्योरी। हम पढ़ेंगे जेएन के हिसाब से, जेएन के बैच के हिसाब से, लेकिन आपके लिए भी पूरी तरीके से काम की होगी, क्योंकि बेसिक इलेक्ट्रिसिटी तो सारे आपके भी वही है और जेएन में भी वही है। तो आप जरूर देखना, जेएन के बैच के लिए स्टार्ट होगी बेसिक इलेक्ट्रिसिटी, तीन बजे शुरू होगी। क्लियर है? आप देखो सवाल सवाल सॉल्व करो कि हेयर ड्रायर, वैक्यूम क्लीनर और घरेलू खाद्य प्रोसेसर, इन सब के लिए यूनिवर्सल मोटर काम में ली जाती है, जो सीरीज में भी कार्य करती है और नहीं एसी पर भी कार्य करती है और डीसी पर भी कार्य करती है। तो करेक्ट आंसर यूनिवर्सल मोटर, बिल्कुल बी बी आंसर करेक्ट है। उन्होंने पहला आंसर दिया था बिहार पी स्टेट वालों, पीएचसीएल वालों ने ए ऑप्शन, लेकिन बाद में इसको हटा के बी ऑप्शन उन्होंने भी कर दिया, तो आंसर करेक्ट होगा बी ऑप्शन। टाइमिंग और कंट्रोल प्रोसेस के लिए प्रयुक्त मोटर का प्रकार कौन सा है? टाइमिंग और कंट्रोल प्रोसेस के लिए मोटर का कौन सा रूप है? देखो हमारे पास टाइमिंग के लिए हम काम में लेते हैं, वो मोटर हमारे पास होती है हिस्टेरिसिस मोटर, क्योंकि आवाज़ नहीं करती है तो वो कार्य वहां पर ली जाती है। हिस्टेरिसिस मोटर ऑप्शन में है क्या? नहीं है, लेकिन ऑप्शन में repulsion motor, series motor, reluctance motor, universal motor. जो हिस्टेरिसिस मोटर है वो रिलक्टेंस मोटर के सिद्धांत पर ही कार्य करती है, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा आएगा? C option. टाइमिंग और कंट्रोल के लिए हम करते हैं सी, और इसको इमेज प्रोसेसिंग में भी इसको काम में लिया जाता है, गियर प्रणाली में भी इसको प्रयोग में किया जाता है। क्लियर है? अगला सवाल, अगला सवाल है, सर्किट ब्रेकर में रिले का कार्य क्या है? हम जो सर्किट ब्रेकर लगाते हैं उस सर्किट ब्रेकर में रिले होता है, तो उस रिले का कार्य क्या होता है? जल्दी से सोल्व करके बताइए। सर्किट ब्रेकर में रिले क्या काम करता है? जब एक्यूटिंग मात्रा एक निश्चित पूर्व निर्धारित मान तक पहुंचती है तो संपर्कों को बंद करना या क्रियाशील करना या सीमित करना या ऑन ऑफ करना, क्या करना बताइए जल्दी से आंसर। सर्किट ब्रेकर में रिले का कार्य क्या होता है? क्या बी सी डी आंसर दे रहे हो भाई, ऐसे क्या दे रहे हो? सर्किट ब्रेकर को ऑन ऑफ करना, ये सर्किट ब्रेकर में रिले का काम होगा, ये ऑन ऑफ करेगा। बी ऑप्शन दे रहे हैं बहुत सारे हैं कि सर्किट ब्रेकर को क्रियाशील करना, क्रियाशील नहीं करता है, रिले सुरक्षा प्रदान करता है। सुरक्षा प्रदान करने का मतलब है सर्किट को ब्रेक करेगा, तोड़ेगा, तो बाकी चीजें सारी की सारी वैद्युतीय उपकरण या मानव जीवन सब बच जाएंगे। तो सर्किट ब्रेकर में रिले का कार्य होता है सर्किट को ब्रेक करवाना, ठीक है। तो एक्यूटिंग मात्रा निश्चित पूर्व निर्धारित मान तक पहुंचती है तो संपर्कों को बंद करना, एक निश्चित मान दिया गया है उस मान तक पहुंच जाती है तो उसको क्या कर देते हैं, बंद कर देते हैं। यही सर्किट ब्रेकर है, सर्किट को ब्रेक करेगा रिले। रिले सर्किट ब्रेकर में रिले का कार्य सर्किट को ब्रेक करना है, सर्किट को तोड़ना है, जो पूर्व निर्धारित मान तक पहुंचने पर तोड़ना है, यह है, ठीक है। क्रियाशील करना नहीं होता है, ध्यान रखना है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या आएगा, ए। वीकली टेस्ट नहीं हो रहा है अभी, सारे टेस्ट अपने यूट्यूब पर ही चल रहे हैं, आप यूट्यूब पर सवालों को उत्तर देते जाइए। अभी हमारे पास ये टेस्ट है, उसके बाद हम उन टेस्टों की प्लानिंग करेंगे पूरी। अगला सवाल, अगला सवाल है साठ नंबर क्वेश्चन, बहुत शानदार सवाल। 25 मेगावाट पावर स्टेशन की अधिकतम मांग 20 मेगावाट है, तो वार्षिक लोड फैक्टर 50% है, तो प्लांट कैपेसिटी फैक्टर क्या है? आप बताइए। प्लांट कैपेसिटी फैक्टर यहाँ पर क्या है? इसका एक ऑप्शन नीचे और है, साठ परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट और कौन सा ऑप्शन है भाई, तीस परसेंट है भाई, ठीक है। तो एक ऑप्शन और कौन सा है, तीस परसेंट। जल्दी से इसका उत्तर बताइए।
जिनको नहीं दिख रहा है अब देखो सवाल में परसेंटेज आपने ऑप्शन तो सारे देख लिए, अब आई थिंक दिख रहा होगा। 25 मेगावाट पावर स्टेशन है जिसकी अधिकतम मांग कितनी है? 20 मेगावाट। हमें पूछा क्या प्लांट कैपेसिटी, प्लांट कैपेसिटी है ना वो आएगी, अधिकतम मांग कितनी है? 20 मेगावाट अधिकतम मांग है। और अधिकतम हमारे पास जो कैपेसिटी कितनी है? 25 मेगावाट। क्लियर है? इनटू पावर, पावर में लोड फैक्टर हमारे पास कितना है? पचास परसेंट, पचास परसेंट। तो पचास बटा क्या कर दूं, पचास परसेंट परसेंट पढ़ रहने दूँ, परसेंटेज में उतर चाहिए तो पचास परसेंट रहने दो, ठीक है। अब देखो मेगावाट से मेगावाट कैंसिल, आपने 25 को काटा तो कितनी बार आया? दो बार, 20 इंटू दो कितना हो गया? 40। तो हमारे पास करेक्ट आंसर कितना परसेंट आएगा? 40% करेक्ट आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो करेक्ट आंसर कितने परसेंट आएगा? 40%। तो 40% हमारे पास ये करेक्ट आंसर है। अब आते हैं नेक्स्ट अगले सवाल पर, इकसठ नंबर सवाल। सर प्रोवाइड कर दीजिए करो प्लीज, प्रोवाइड, प्रोवाइड क्या प्रोवाइड सर, प्रोवाइड कर दीजिए करो प्लीज, कर दिया करो। टेस्ट के बारे में बात कर रहे हो तो मैं जल्दी प्रोवाइड कर दूंगा, मैंने तो आपको पहले बता दिया था, वो तो एक टेक्निकल फॉल्ट चल रहा था, लाइव टेस्ट की अभी क्लास नहीं चल रही है। सिंपल टेस्ट उसके ऊपर हम चला सकते हैं और तब तक हम इसलिए यूट्यूब के ऊपर भी हमने क्लास स्टार्ट कर दी है। अच्छा पीडीएफ, पीडीएफ देखो कि आज हम ये जो पेपर है ये पेपर आपको कौटिल्य क्लासेज के Telegram पर मिल जाएगा। कौटिल्य क्लासेज का जो Telegram है कौटिल्य क्लासेज जोधपुर नाम से आ जाएगा या कौटिल्य रेलवे करके नाम से आ जाएगा, ठीक है। तो उसमें जाके आप देख सकते हो। हाँ, डीसी मोटर ड्राइव ज़्यादातर कितने कंट्रोल में संचालित कर सकते हैं, कितने क्वाड्रेंट में संचालित कर सकते हैं? तो एक क्वाड्रेंट, दो क्वाड्रेंट, तीन क्वाड्रेंट या चार क्वाड्रेंट। डीसी मोटर ड्राइव को अधिकतम क्वाड्रेंट में संचालित कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो आंसर हमारे पास क्या आएगा? चार क्वाड्रेंट। तो चार क्वाड्रेंट में संचालित कर सकते हैं।
अगला है बासठ नंबर सवाल, निम्न में से कौन से पावर प्लांट यूरेनियम, थोरियम और प्लूटोनियम जैसे ईंधन का उपयोग करते हैं? डीजल पावर संयंत्र, जल विद्युत संयंत्र, थर्मल पावर संयंत्र या परमाणु ऊर्जा संयंत्र? बताइए कौन सा करते हैं? कौन से power plant uranium, thorium, plutonium जैसे ईंधन का उपयोग करते हैं? यूरेनियम भी चाहिए, थोरियम भी चाहिए, प्लूटोनियम भी चाहिए। ये डीजल वाले में तो डीजल चाहिएगा, जल वाले में जल चाहिएगा, थर्मल वाले में उष्मा चाहिए, परमाणु ऊर्जा संयंत्र में काम में लोगे। सिंपल सा सवाल है, सिंपल आंसर है। इसमें भी देखो किसी ने यह आंसर बता दिया बासठ में। क्या करते हो भैया आप ऐसे? ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, तिरसठ नंबर सवाल। मस्त क्वेश्चन है, सब शानदार शानदार सवाल है, बताइए। अब आपको पता चल गया कि कोई सवाल इसमें हल्के फुल्के नहीं आए हुए हैं, सब अच्छे लेवल के सवाल आए हुए हैं, तो इसलिए अच्छे लेवल के सवालों को उत्तर दीजिए। चार पोल तीन फेज पचास हर्ट्ज इंडक्शन मोटर में चौदह सौ पचपन आरपीएम की गति से चलती है। स्थिति गुणक में प्रेरित ईएमएफ की आवृत्ति कितनी है? बड़ा मस्त सवाल पूछा है। देखो हमारे पास पूछा है परिणाम उसकी रोटर की आवृत्ति। रोटर की जो आवृत्ति होती है ना, एफ आर होती है, इसे कहते हैं एस गुणा एफ। एस हमारे पास होता है स्लिप अंश, एस क्या होता है? स्लिप अंश। और एस का मान ज्ञात करते हैं तो ये देखो यहाँ से क्लियर करूंगा मैं एस का। एस का मान ज्ञात करते हैं तो वो होता है N S minus N R बटा एन एस। यहाँ से एस का मान फाइंड आउट होता है स्लिप अंश का, ठीक है। अब देखो कि हमारे पास जो मान है वो चौदह सौ पचपन आरपीएम है, किसका दिया है? रोटर की गति दी है, तो एन आर दे दी, एन एस ज्ञात करना है तो एन एस पहले ज्ञात कर लेते हैं। एन एस बराबर होता है एक सौ बीस गुणा एफ बटा पी, ठीक है। ये आया एन एस, एक सौ बीस इंटू एफ कितना है भाई? पचास हर्ट्ज, और पी कितना है, पोल कितना है चार, काटा तो कितना है तीन, तीस बराबर पंद्रह सौ आरपीएम। तो मेरे पास एन एस का मान कितना है पंद्रह सौ, ये पंद्रह सौ मैं यहाँ पर पुट करता हूँ तो मैं क्या लिखूंगा पंद्रह सौ माइनस चौदह सौ पचपन। देखो हम नीचे से ऊपर की तरफ जा रहे हैं सोल्व करते हुए, अपॉन पंद्रह सौ, तो घटाएंगे तो कितना आएगा पैंतालीस, पैंतालीस बटा पंद्रह सौ।
तो एफ आर हमें चाहिए था, तो एस का मान कितना आया? पैंतालीस बट्टा पंद्रह सौ, ये एस का मान रहा, इंटू एफ देखो कितना रहा पचास हर्ट्ज। अब जीरो से जीरो कैंसिल, पाँच से काटा तो आया तीस, पंद्रह से काटा तो ये आया दो और ये आ गया तीन, तीन बटा दो बराबर एक पॉइंट पाँच। तो करेक्ट ऑप्शन आएगा सी ऑप्शन। पूरा मैंने बता दिया, अब ध्यान से देखो और बच्चों की मांग पर जूम करो। सवाल देखो, जैसे मैं जूम करूं आप इस स्क्रीनशॉट ले लेना भाई। ये सवाल रहा, ये रहा सवाल, ये बच्चों की मांग पर जूम हो गया भाई। क्लियर? उम्मीद करता हूं अब तो आपको ये दिख रहा होगा, लेकिन अब सॉल्यूशन उसके उधर चला गया है। तो सॉल्यूशन तो मैंने आपको पूरा समझाया था, सवाल आप देख लो। ओके, अगला सवाल है, अगला तिरसठ के बाद चौसठ नंबर सवाल है। बताइए सवाल को। पचास हर्ट्ज हाइड्रोक्लोरिक पावर प्लांट में चार पोल अल्टरनेटर की रोटर गति कितनी है? अब ये फुल जूम है। पचास हर्ट्ज हाइड्रोक्लोरिक पावर प्लांट में चार पोल अल्टरनेटर की रोटर गति कितनी है? पंद्रह सौ आरपीएम, अठारह सौ आरपीएम, तीन हजार आरपीएम या बारह सौ आरपीएम? बताइए क्या है। चौसठ में आ गया भाई, क्योंकि हमें पूछा है गति, और गति हम जानते हैं कि क्या होगा भाई, एक सौ बीस गुणा एफ बटा पी। अभी हमने यही सॉल्व किया था, एक सौ बीस एफ कितना है पचास, और पी का मान कितना दिया है भाई चार पोल, चार से काटो तो कितना आएगा तीस, तीस गुणा पचास बराबर कितना आएगा पंद्रह सौ आरपीएम। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। अगला सवाल सॉल्व करते हैं नेक्स्ट। भाई चौसठ नंबर हो गए सबसे सॉल्व आराम से। रिले वो नॉर्मली ओपन होता है, नॉर्मली क्लोज होता है। रिले नॉर्मली ओपन होता है, नॉर्मली क्लोज होता है, लेकिन नॉर्मली ओपन नॉर्मली क्लोज होता कब है?
क्या चलते चलते हो जाता है? नहीं होता है। कौन सी कंडीशन आती है? तो जो हमारे पास न्यूनतम कंडीशन दी हुई है कि भाई इतने से ज़्यादा लोड आएगा तो कार्य करना है, या इससे ज़्यादा धारा आएगी तो कार्य करना है। तो जब वो कार्य करेगी तो सर्किट को ब्रेक करेगी। ब्रेक करने का मतलब है ओपन करना, ब्रेक करने का मतलब तोड़ना, तोड़ना मतलब ओपन करना, वह सर्किट को ओपन करेगी। उसके बाद हमें एमसीबी को वापस ऑन करना है, हमें मैनुअली जाके ऑन करनी पड़ेगी, वापस नॉर्मली क्लोज थोड़ी हो जाएगी। वहां पर हमें मैनुअली जाके क्या करनी पड़ेगी, ऑन करनी पड़ेगी। वो तो क्या सर्किट को तोड़ दिया, ओपन कर दिया, तो ये कार्य होता है। आर्मेचर कोर के स्लॉट में उनके विशिष्ट अनुक्रम में अंतिम कनेक्शन के साथ इंसुलेट कंडक्टर की क्रमबद्ध व्यवस्था को क्या कहा जाता है? देखो क्या सवाल में भाषा दी है। आर्मेचर कोर के स्लॉट में उनके विशिष्ट अनुक्रम, एक फिक्स जो आपके सीक्वेंस होता है, अंतिम कनेक्शन के साथ इंसुलेटेड कंडक्टर की क्रमबद्ध व्यवस्था को, जो कंटिन्यू जुड़ी हुई व्यवस्था को, उनको क्या कहा जाता है, यह पूछा है। बिल्कुल सही है, पैंसठ बहुत जनों ने आंसर बता दिया भाई डी। ए वाले क्या होते हैं, अरे वायरिंग नहीं कहते हैं, यहाँ पर आर्मेचर कोर है। आर्मेचर कोर क्या, वायरिंग कहाँ आई? वायरिंग तो आर्मेचर कोर में कैसे करोगे? मेगावाट क्या है? मेगावाट तो मेगावाट है। मेगावाट, मेगा का मतलब होता है दस की घात छः वाट, यानी कि जो पावर है ये तो जो कि बहुत ज़्यादा होती है, मेगा में होती है। मेगा होने का मतलब है बहुत ज़्यादा, दस की घात छः हो गई, दस की घात छः का मतलब एक मिलियन यानी कि दस लाख वाट हुआ। एक मेगावाट बराबर दस लाख वाट होता है, और वाट आप जानते हो पावर की कई है। अच्छा, ये सवाल आ गया अब आपके सामने। ओपल ग्लास 20% अवशोषण का 1.4 मीटर व्यास का एक विसारक गोला 4840 ल्यूमेन प्रकाश फ्लक्स के इनकैंडिसेंट लैंप के साथ संलग्न होता है, तो गोले की औसत प्रदीप्ति क्या है? ये सवाल है, इस सवाल को मुझे ही सॉल्व कराना पड़ेगा, आपसे होगा नहीं। यदि आप कर देते हैं तो बहुत ही अच्छी खुशी की बात है, लेकिन मैं इसको सॉल्व करा देता हूं। तो पहले मैं पहली बात है इसको थोड़ा जूम आउट करता हूं ताकि मैं इसको सॉल्व करा सकूं पूरा। अब मैं इसको सॉल्व कराने मुझे जगह मिल गई तो अब सॉल्व कराता हूं, ठीक है। देखो, यदि मुझे पूछे फ्लक्स कितना है तो मैं कहूँगा भाई फ्लक्स तो मेरे पास 4840 ल्यूमेन है, ठीक है, और 20% अवशोषण होगा तो जो कांच का ग्लास है वहां से देखो जो ल्यूमेन है वो पार होके बाहर जाएगा। तो जो कांच के ग्लास ने अवशोषण कितना किया, 20%, 20% अवशोषण हुआ तो वापस आगे बाहर कितना आया, 4840 का 80%।
ये बात मानते हो भाई 80 परसेंट बाहर आएगा तो 80 परसेंट बाहर आएगा, ठीक है। जीरो से जीरो, जीरो से जीरो काट देते हैं। अब इन्होंने पूछा है कि औसत प्रदीप्ति क्या होगी। प्रदीप्ति का जो सूत्र होता है वो होता है ई बराबर आई बटा, यही है ना, एक मिनट, ल्यूमेन प्रति इनकेशन लैम्प के साथ संलग्न होता है, ठीक है। रिफ्लेक्स आ गया, 20 परसेंट अवशोषण हो गया, तो हमने आगे कितना दे दिया ये, ठीक है। अब देखो कि हमारे पास यहाँ पर जो औसत गो प्रदीप्ति आएगी वो आएगी ल्यूमेन प्रति, सॉरी, औसत प्रदीप्ति आएगी वो आएगी ल्यूमेन प्रति स्क्वायर मीटर। तो प्रदीप्ति जो रहेगी ल्यूमेन रिफ्लेक्स बटा एरिया, स्क्वायर क्या रहेगा बटा एरिया। तो रिफ्लेक्स का मान देखो ध्यान से, कितना लिखूं मैं, इंटू आठ लिख दिया बट्टा। अब आई बात एरिया की, एरिया हमारे पास क्या होता है, एरिया होता है पाई आर स्क्वायर से सोल्व किया जाएगा ये। तो ये गोला है तो यहाँ पर देखो तो दोनों तरफ ही पार होगा, तो यहाँ पर पॉइंट चार ही काम में लेना पड़ेगा, तो तीन पॉइंट एक चार इंटू जीरो पॉइंट चार गुणा जीरो पॉइंट चार, क्योंकि यहाँ पर दोनों तरफ ही प्रदीप्ति निकलेगी, तो दोनों तरफ वाले काम लोगे तो जीरो पॉइंट चार इंटू जीरो पॉइंट चार ही काम लिखना पड़ेगा। क्लियर है? पाई डी स्क्वायर हो गया, तो पाई डी स्क्वायर हमने लिख लिया। अब इसको आप सोल्व कर लो, इसको सोल्व करोगे तो आपके पास आंसर आएगा भाई। अब तीन पॉइंट एक चार का भाग तो मोबाइल से देना, तो मोबाइल से दोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा, और ये आंसर इसका आ जाएगा बहत्तर सौ बीस, सतहत्तर सौ बीस भाग आपको देना पड़ेगा। चेक कर लेना, भाग दोगे तो आपका आंसर यही आएगा। पॉइंट हटाओ, ऊपर सौ आ जाएंगे, चार से काटोगे तो उत्तर आ जाएंगे। फीस बहुत ज़्यादा है, फीस कम करो। विनोद रेगर, अभी हमारे पास पहले ऑफर चल रहा था, उस समय आपने ले लेते तो काफ़ी ठीक था, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। एज प्लीज़ से all of them beside me sir please. Worst question, बिल्कुल सही कहा आपने। जगदीप, जगदीप बिहार से हैं, उनके हिसाब से BSPHCL के जो क्वेश्चन होते हैं ऑलवेज वास्ट होते हैं, काफ़ी बड़े सवाल होते हैं। हम देख रहे हैं कि ये सवाल हैं काफ़ी बड़े सवाल हैं, क्योंकि यहाँ है ना IT वाला न्यूमेरिकल इतना जल्दी सॉल्व कर ही नहीं पाता, ऐसे न्यूमेरिकल दिए हैं, तीन तीन स्टेप दिया है सीधा। हमेशा IT वालों को एक स्टेप में पूछा जाता है, जैन में तीन स्टेप पूछा जाता है, लेकिन यहाँ पर लाइनमैन में तीन तीन स्टेप दिया है।
तो इसलिए तीन तीन स्टेप हैं तो सवालों को सॉल्व करना पड़ेगा। तो मैं आपको सॉल्व करा देता हूँ। मैंने आपको कहा था पेपर का लेवल बहुत अच्छा, बहुत शानदार है। सर मेरे सही है, बहुत बढ़िया भाई गणेश। अगला सवाल देखते हैं। किसी डीसी जनरेटर में मेन पोल की तुलना में इंटरपोल की पोलरिटी क्या होती है? किसी, देखो अब दोनों साथ तो दिखेंगे नहीं, एक डीसी जनरेटर किसी डीसी जनरेटर तुलना में, ध्यान से देखो, मेन पोल की तुलना में, मेन पोल की तुलना में इंटरपोल की पोलरिटी क्या होती है? इंटरपोल की पोलरिटी बतानी है मेन पोल की तुलना में। ये रहे ऑप्शन। घूर्णन दिशा में अगले मेन पोल के विपरीत होती है, गलत। घूर्णन दिशा को मानते हुए मुख्य पोल जो पीछे है उस पोल की पोलरिटी समान होती है, यह भी मामला सही नहीं होता, सेम मामला हो गया। इसके आगे घूर्णन की दिशा में अगले मेन पोलरिटी के पोल के समान होती है, करेक्ट आंसर है। तो करेक्ट आंसर क्या होता है? सी। इंटरपोल आगे जाएगा, आगे मुख्य पोल जो आएगा ना उसके समान होगी इंटरपोल की। बिल्कुल सभी चैप्टरों के न्यूमेरिकल अब देखो कि धीरे धीरे अपनी क्लास रेगुलर यहाँ चलाएंगे तो सारे सब कुछ करा देंगे। अभी तो हमने स्टार्ट हुए हैं तो हम काफ़ी सारे सवाल सॉल्व कर रहे हैं और इस चैनल पे वैसे ही हज़ारों सवाल सॉल्व करे हुए हैं, आपको लगातार सवाल सॉल्व करने को मिल रहे हैं। अगला, सीटीएस वायरिंग में केबल अच्छी तरीके से परिपक्व है यानी वेल सिंज्ड और सीधी सागौन की लकड़ी पर लगाए जाते हैं, जिसकी मोटाई इनमें से नहीं किससे कम नहीं होती, ये पूछा है। तो जो हमारे पास सीटीएस वायरिंग में केबल अच्छी तरीके से परिपक्व, वेल सीज्ड और सीधी सागौन की लकड़ी पर लगाई जाती है, उसकी मोटाई कितने से कम नहीं होती है? 10 एम एम है कि 20 एम एम है या 25 एम एम है? बहुत सिंपल सा सवाल है, आंसर जल्दी से बताओ भाई, कितना एम एम है? 10 एम एम, 20 एम एम, जल्दी से आंसर बताइए। बी सी डी, टेक्निकल शिक्षा theory, D C B D B A B B A B. आप लगाते हैं तुक्का, ये तो डेटा है, सीटीएस में ध्यान रखना होता है, सागौन लकड़ी पर लगाए जाते हैं तो मोटाई किससे कम नहीं होनी चाहिए, 10 एम एम से कम नहीं होनी चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर है डी ऑप्शन। अगला, कौन सा circuit breaker ground fault protection, भाषा है ना, इसकी भाषा है ना, बड़ा पढ़ने में बहुत दिक्कत होती है। कई कई आईटीआई के विद्यार्थी पहली बार एग्जाम देने जाते हैं ना, तो इस प्रकार की भाषा देखकर आधे सवाल तो आते हुए नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए उन भाषाओं को सामना करना है तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को सॉल्व करो, तो भाषा से भाषाओं का सामना हो जाएगा। क्लियर है? तो बताइए सवाल का, कौन सा circuit breaker ground fault protection के लिए प्रयुक्त किया जाता है? ग्राउंड फॉल्ट है यानी अर्थ से रिलेटेड है, ग्राउंड से रिलेटेड है, तो ऑप्शन कौन सा आएगा? ए, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर होगा, जो हमारे पास ग्राउंड फॉल्ट प्रोटेक्शन के लिए काम में लिया जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल ऐप के ऊपर न्यूमेरिकल के चैप्टर सॉल्व करवा दिए जाएंगे, बिल्कुल करवा देंगे। अभी क्या है कि दो चार दिन में सारा स्टाफ ही, कुछ स्टाफ ऑफिस आने लगेगा, मेन मेन स्टाफ को बुला रहे हैं। अभी तक हम सभी अपने घर से काम कर रहे हैं, जो कर रहे हैं, कोई कोचिंग नहीं आ रहे, क्योंकि अभी हम भी कोरोना की दृष्टि से थोड़ी सी सुरक्षा रखे हुए, किसी को बुलाते नहीं हैं। ओनली फैकल्टी जो क्लास लेती है वो अपनी क्लास लेके चली जाती है। इतना सा अभी जैसे मान लो मैं क्लास ले रहा हूँ तो मैं अकेला मैं ही आया हूँ, तो मैं अब क्लास लेके मैं चला जाऊँगा। तो इतना सा है, धीरे धीरे थोड़ा प्रभाव ख़त्म हो रहे हैं। जोधपुर में आप जानते हो थोड़ा सा प्रभाव ज़्यादा है, तो इसको ख़त्म होने की हम भी पूरी उम्मीद करते हैं कि जल्दी ये ख़त्म हो जाए। अगला सवाल, 30 इंच प्लाज्मा रंग टीवी में सामान्यतः बिजली की खपत कितनी होती है? यह सवाल डेटा पर आधारित होता है। 30 इंच में कितनी होती है? तो 30 इंच में होती है ये जो 50 वाट है वो करेक्ट आंसर है। 30 इंच में कितनी होती है भाई? 50 वाट। 24 इंच में होती है 40 वाट, ठीक है। और 30 के बाद में आता है एक 32 इंच, 32 इंच टीवी में होता है 55 वाट। ये आंकड़े होते हैं, ध्यान रखना होता है। 32 इंच में कितनी वाट होती है? 55 वाट। 30 इंच में कितनी होती है? 50 वाट। 24 इंच में कितनी होती है? 40 वाट। ऐसा सवाल है, बताइए सवाल। एक इंडक्शन मोटर के स्टेटर के घूर्णन चुंबकीय क्षेत्र की गति और शाफ्ट घूर्णन की गति के बीच के अंतर को क्या कहते हैं? बहुत अच्छा सवाल है। अप्रेंटिस का सिलेबस कोई अलग से नहीं है, टेक्निकल के सवाल आने वो के वही यही इलेक्शन है, ज्यादा इलेक्शन पढ़ लो अप्रेंटिस का तो पेपर सीधे सॉल्व हो जाएगा, कोई दिक्कत है ही नहीं।
एक इंडक्शन मोटर के स्टेटर के घूर्णन चुंबकीय क्षेत्र की गति और शाफ्ट घूर्णन गति के बीच का अंतर क्या है? टॉर्क, स्लिप, चुंबकीय क्षेत्र या बल? तो यानी कि हमें कह रहा है कि एन एस चुंबकीय क्षेत्र गति, शाफ्ट घूर्णन गति एन आर, इनके बीच का अंतर क्या कहलाता है? इनके बीच का अंतर कहलाता है स्लिप। करेक्ट ऑप्शन है बी। ये तो आसान सवाल था ना। आए सब मशीनों से रिलेटेड सवाल है अभी तक ज्यादातर। एक तीन phase induction motor self starting क्यों होता है? एक तीन फेज इंडक्शन मोटर है वो सेल्फ स्टार्टिंग क्यों होता है? रोटर में किसी अन्य आपूर्ति के न दिए जाने के कारण, एक 120 डिग्री फेज कोण द्वारा स्टेटर ऑफसेट वाइंडिंग के कारण, या स्टेटर में एक 180 डिग्री फेज कोण द्वारा लगाई गई तीन सिंगल फेज लाइन के कारण, या मोटर के उच्च स्टार्टिंग करंट के कारण। तो three phase induction motor self start इसलिए होता है क्योंकि वहां पर घूमने वाला चुंबकीय क्षेत्र भाग है, और घूमने वाला चुंबकीय क्षेत्र इसलिए होता है क्योंकि वहां पर अलग अलग फेज, अनेक फेज हैं। तो अनेक फेज नाम से इस प्रकार का ऑप्शन दिया नहीं है, लेकिन वहां पर तीन फेज हैं तो प्रत्येक फेज के बीच अंतराल कितना होता है? 120 डिग्री का। तो 120 डिग्री फेज कोण द्वारा स्टेटर ऑफसेट वाइंडिंग के कारण हो जाता है, यानी वहां पर एक घूमने वाला चुंबकीय क्षेत्र बन जाता है जिसके कारण three phase motor self start हो जाती है, और इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन। क्लियर। अगला सवाल, नेक्स्ट, दीप्ति तीव्रता किस प्रकार परिभाषित किया जाता है? एक होता है आपके पास दीप्ति पुंज या प्रदीप्ति पुंज। प्रदीप्ति पुंज उसे कहते हैं जब किसी स्रोत से निकलने वाला प्रकाश किरणों का समूह होता है, उसे कहते हैं प्रदीप्ति पुंज, मात्रक होता है ल्यूमेन। एक होती है प्रदीप्ति तीव्रता या दीप्ति दीप्त तीव्रता। तो प्रदीप्ति तीव्रता किसे कहते हैं? प्रति इकाई ठोस कोण पर, या इस एंगल, इस दिशा में, इस दिशा में प्रति इकाई ठोस कोण पर, इकाई ठोस कोण पर कितना प्रकाश गया है उसे हम कहते हैं प्रदीप्ति तीव्रता। तो प्रति इकाई ठोस कोण पर उत्सर्जित प्रकाश की मात्रा प्रदीप्ति तीव्रता कहलाती है। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा आएगा हमारे पास? तो प्रति इकाई ठोस कोण पर, प्रति इकाई ठोस कोण, यूनिट आयतन प्रति यूनिट ठोस कोण, ठीक है। तो बाहरी विकिरण द्वारा किया गया प्रकाश फ्लक्स प्रति यूनिट ठोस कोण, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा एक, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास जो होता है वो फाइव अपॉन फोर पाई यानी स्टेरेडियन होता है, ल्यूमेन प्रति स्टेरेडियन होता है। स्टेरेडियन ठोस कोण किसमें मापा जाता है? फोर पाई स्टेरेडियन है, करेक्ट ऑप्शन है, बिल्कुल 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 बिल्कुल। अगला सवाल, सॉरी, एक मिनट, तिहत्तर नंबर सवाल क्या था? क्या तिहत्तर था? हाँ, ट्रांसफार्मर की सामान्य दक्षता अधिकतम कब होती है? तो हमने कल ही सोल्व किया था, बताइए ट्रांसफार्मर की दक्षता अधिकतम कब होती है, जल्दी से बताइए। सामान्य दक्षता ट्रांसफार्मर की अधिकतम होती है तो वो कब होती है, जल्दी से बताइए। ए ऑप्शन आ रहा है, बिल्कुल। कॉपर लॉस और आयरन लॉस जब बराबर होता है, अस्थायी हानि स्थायी हानि जब बराबर हो जाती है तो हमारे पास क्या होता है कि दक्षता अधिकतम होती है, जब ये दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन है ए ऑप्शन। अगला सवाल, पावर फैक्टर का मान किसके बीच में होता है? ये तो बहुत आसान सवाल है कि पावर फैक्टर का मान किसके बीच में होता है। देखो कोस फाई का मान किसके बीच में होता है, तो कोस फाई का वैल्यू होती है माइनस एक से एक के बीच होती है। भाई कोस थीटा की वैल्यू माइनस एक से एक के बीच होती है, लेकिन हमारे पास पावर फैक्टर है वो हमारे पास होता तो कोस थीटा है, लेकिन इस कोस थीटा का मान कितने से कितने के बीच में होता है ये आपको ध्यान से उत्तर देना है। साइन हो या कोस हो, साइन थीटा हो या कोस थीटा हो, माइनस एक से एक के बीच में होता है, लेकिन पावर फैक्टर का मान पूछा है, होता कोस फाई है, लेकिन पावर फैक्टर तो एक यूनिट हो गई, तो इसका मान कितना होगा? आपने कभी पावर फैक्टर नेगेटिव सुना है? नहीं। आपके तो न्यूनतम पावर फैक्टर क्या है? शून्य। अधिकतम क्या होता है? एक। तो जीरो से एक के बीच में होता है, माइनस में तो कभी होता नहीं है, इसलिए करेक्ट आंसर है डी। बाकी कोस थीटा का मान माइनस एक से प्लस एक के बीच में होता है, वहां पर 180 डिग्री पर है ना कोस में वैल्यू आ जाती है माइनस वन। तो ये हमने सवाल किए थे आज 75 वाला सवाल, यानी कि 25 सवाल हमने सोल्व किए हैं और बाकी के 25 सवाल हम कल सोल्व करेंगे। कल इसी टाइम, टाइम सेम रहेगा। आज हम इतने ही सवाल सोल्व करेंगे, कल हम सवाल सोल्व करेंगे। और दूसरी बात ध्यान रखना, कल हम 3 बजे से थ्योरी की क्लास शुरू कर रहे हैं जो कि इलेक्ट्रिकल जेएन के लिए है, लेकिन बेसिक क्लासें स्टार्टिंग की 10 क्लासें अच्छे लेवल की क्लासें होगी और आपका बेसिक बहुत अच्छा कर देगी। तो 3 बजे जेई वाली क्लास आप जरूर अटेंड कर लेना। इलेक्ट्रिकल जेई का बैच हम शुरू कर रहे हैं कल 3 बजे से। इलेक्ट्रिकल जेई के लिए मैं थ्योरी पढ़ाना क्लास लगाना शुरू करूंगा। क्लियर है? धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू।